शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने उबली हुई अरबी ली है। कुकर में हमने अरबी को डाला, एक सीटी लगाई नमक डाल के, बस एक सीटी लगानी है हाई फ्लेम पर। उसके बाद इसे छील लेंगे जैसे आलू छीलते हैं, और ये अरबी उबली हुई हमारी तैयार हो जाएगी। अब हम यहाँ इन्हें डीप फ्राई करेंगे। तेल को अच्छा गर्म करेंगे, उसके बाद फ्लेम को हम मीडियम पर कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर अरबी को पाँच से छः मिनट के लिए फ्राई करना है। स्टार्टिंग के दो तीन मिनट तो टच भी नहीं करना है। जैसे ये जो ऊपर आपको बबल्स दिख रहे हैं, झाग दिख रहे हैं, जब ये थोड़े से कम हो जाएँगे तब हम इन्हें चलाना स्टार्ट करेंगे। नहीं तो क्या होगा, पहले अगर चला दिया तो ये टूटने लग जाएँगी, बहुत नाजुक होती हैं, ध्यान रखिएगा। तो दो तीन मिनट बाद हम इन्हें थोड़ा थोड़ा सा पलटना धीरे धीरे करके स्टार्ट करेंगे। पाँच से छः मिनट हमने इसे अच्छे से फ्राई किया है, पूरा गोल्डन नहीं करना है, हल्की सी गोल्डन एक लेयर आ जाए इनके ऊपर, ये देखिए इस तरीके से, बस इतना ही फ्राई करना है, हाफ डन करना है, इतना समझ लीजिए। तो पाँच छः मिनट हमने अच्छे से फ्राई किया, उसके बाद हम इन्हें बाहर निकाल रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, जो ये अरबी है एक एक करके अरबी लेंगे और कोई भी एक कटोरी या प्लेट ले लेंगे, उसे इस तरीके से हम थोड़ा सा चपटा कर देंगे, फ्लैट कर देंगे। बहुत हल्के हाथों से करना है, एकदम से प्रेस कर देंगे तो क्या होगा कि वो टूटने लग जाएगी। तो हल्के हल्के हाथों से इसे इस तरीके से हम फ्लैट कर देंगे। आप चाहें तो कटोरी या प्लेट से नहीं, आप डायरेक्ट इसे हाथ से भी कर सकते हैं। थोड़ी ये हल्की गर्म होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा आपके हाथ पे गर्म नहीं लगना चाहिए। तो हल्का हल्का इसे इस तरीके से हम फ्लैट कर देंगे। देखिए इसी तरीके से हमने सारी अरबियों को फ्लैट कर दिया है। अब हम इन्हें डीप फ्राई करेंगे तब तक जब तक ये बढ़िया गोल्डन नहीं हो जाती। लेकिन सारी अरबी एक साथ नहीं डालनी है, एक बार में दो या तीन अरबी ही डालनी है, नहीं तो वो टूट जाएगी। तो हाई फ्लेम पर देखिए हमने इसे गोल्डन कर दिया है और इसी तरीके से हमने जितनी भी अरबी थी उन सबको फ्राई कर दिया है। चलिए अब इसका मसाला बनाते हैं, जिसके लिए बोल में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक डाला है, गरम मसाला आधा चम्मच और डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर। इसकी जगह आप चाट मसाला भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही मिक्स करेंगे जो मसाला है वो बनकर एकदम बढ़िया तैयार हो जाएगा, एकदम चटपटी अरबी ये बनकर तैयार होती है। तो अब सेम कढ़ाई में सारा तेल हमने निकाल दिया है, सिर्फ एक चम्मच तेल रखा है। फ्लेम एकदम लो पर है। मसाला हमने डाल दिया है, अरबी डाल दी है फ्राई की हुई, थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल दी है। लो फ्लेम पर अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तब तक मिक्स करना है जब तक मसाला सारी अरबी पर अच्छे से नहीं लग जाता।
जैसे ही सारा मसाला अरबी पर लग जाए, बस kurkuri arbi बनकर एकदम बढ़िया से तैयार है। दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी किसी के भी साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा।